बस साथ रख जो शुद्ध है।
शुद्ध प्लस सिल्वर पान मसाला सबकी जुबान पर मैं हूं।
मानसून की सक्रियता में कमी आने के कारण Bihar के विभिन्न भागों में भारी बारिश में कमी देखी जा रही है। राजधानी पटना समेत प्रदेश के दक्षिणी भागों में बादलों की आवाजाही बने होने के कारण मौसम सामान्य बना रहेगा, जबकि उत्तरी भागों के चार जिलों के किशनगंज, सुपौल, अररिया और पश्चिम चंपारण के एक या दो स्थानों पर गरज तड़क के साथ भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। दो दिनों के दौरान तापमान में विशेष परिवर्तन की संभावना नहीं है। सितंबर में 20 दिन तक मानसून के सक्रिय रहने की संभावना है। इस दौरान 178 से 200 मिलीमीटर वर्षा के आसार हैं। राज्य के लिए सितंबर में सामान्य वर्षा का आंकड़ा 216.5 मिलीमीटर है। बंगाल की खाड़ी से आने वाली नमी के कारण आर्द्रता भी 80 से पचानवे के बीच रहेगी। इस दौरान कड़ी धूप और हवा की सुस्त रफ्तार से उमस भरी गर्मी का एहसास होगा। 21 और 22 सितंबर से प्रदेश में मानसून लौटने लगेगा। सितंबर में प्रदेश के अधिसंख्य हिस्सों में सामान्य से कम और दक्षिणी भागों में सामान्य बारिश के आसार हैं। अधिकतम तापमान भी 36 से 40 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने के आसार बने हुए हैं। बीते 24 घंटे के दौरान प्रदेश के अलग अलग भागों में छिटपुट बारिश दर्ज की गई। वैशाली के भगवानपुर में 25.2 मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई। मंगलवार को पटना और आसपास के इलाकों में दिन में कड़ी धूप निकलने के कारण लोग परेशान रहे। शाम में बादलों की आवाजाही बने होने से मौसम सामान्य बना रहा। मंगलवार को मधुबनी, पूर्णिया, किशनगंज और भागलपुर को छोड़कर पटना सहित शेष जिलों के तापमान में वृद्धि दर्ज की गई।